आज हमारे पास यह होंडा की गाड़ी एक्टिवा आई है इसमें तो को यह टेर में किनारी लीक है यह देखिए यह पूरा किनारी लीक है यह दोनों साइड से लीक है यह देखिए इधर से भी लीक है और उसमें एक पैंचर भी लीक है यह पेंचर भी लिख है यह पेंचर भी लिख है इसको हम खोल के बनाएंगे अज चलो खोलते हैं यह देखिए दो पेंचर हैं यहां पर बने वे हैं जिसमें से यह वाला लीक है यह वाला लीक है यह ठीक है तो हमें दूरी पे है पैंचर तो इसको लगी बनाऊंगा आप यहां मस्रूम पैंचर भी लगा सकते हो लेकिन मैं मस्रूम पैंचर से अच्छा है यह ओमनी की मैं सीटी काट के लगाता हूं यहां पर बाकी चलो मैं इसको बनाता हूं इसको दिखा देना जो, इसे दिखा देना जो, इसको पनाने के लिए अंदर की डोरी इसको निकाल देंगे पहले, यह ने डोरी निकाल दिये है, कि इसमें चोड़ा कट लगा हुआ है इसलिए घिसाए थोड़ी चोड़ी लेंगे के लुटा रखुँ के लेल मхаई टाॱऌषे है नहीं हो ुट है धनो ही अनुटाय नहीं हुएँ है। कि अलुटा y chicken the बाख, irat उ appeal हैक मूँढकिए एक यूपार, क्वाबकिछा महा है। क्या बाख शया है ऑफडा है, गली वा डहिए सॉटा है इसमें तो नगा देंगे तोड़ा देर सुखे का फिलेशन जासरा करा रखा रंगा देर सुखे का इसा नगा है या सुखे का ठांस div rays झाता है तो नगा जाए राखा राखा बाता है क्वशे का था राख रंगा है तो राखा का उन जे खाना है कि है अब ने दो बाई दो का एरिया अंदर से ले लिए गिसाई में और इसमें सुलेशन लगा दिया है बाकी इसमें अब एक पच्छी रवड लगा दूगा मैं पहले के कच्छी रवड लगाने से अमारे इसमें पैंचर में चीटी नहीं मारता कि अ आज आज बड़ा है है इसे कच्छी रवड भी कहते है जो में लगा देते हैं इस पर रोलिंग भी कर देंगे, रोलिंग करने से एक अच्छी रबड अपनी जगहां बिल्गुल पकड़ कर लेती है, इसके बाद में सीट काड़ देते हैं, पहले, यह दिखो, दो भाई तो का हमने, काटनी है, दो इंची की, मतलब दो इंची चुड़ाई और दो इंची लम्भाई, इसकी कटिंग करने है, यह देखिये, यह उनली सनाप लिया है, दो इंची इधर से और दो इंची इधर से, अब इसको जिपका देंगे और एक तरब से इसको दबा के चिपकाना है क्योंकि इसकी एर निकलनी चाहिए एर नहीं होनी चाहिए इसको यहां पर मस्रूम पैंचर भी लगा सकते हो लेकिन मस्रूम पैंचर मोटे टारों पर ज्यादा काम्याब है यह पत्ले टारों पर नहीं जादा काम्याब यह जब यह चलता है तो ज्यादा दबने के वयिसे मस्रूम पैंचर छोड देता है तो उससे बैटर यह बहुत अच्छा है चलता है में कि यह पारदी स्की बहुत हो जाती है और सॉप्ट होने के वयिसे इसकी लचक बनी रहती है जैसे भी ये दवे लडिस का तो ये पैंचर तो बन गया है और इसको अटा देते हैं अब बात रही किनारी लिक की ये देखिए इसमें जंग लगा हुआ है ये आपको लाल निसान जरा आ रहा होगा अब इसको पहले बड़ी सफाई कर देंगे ये देखिए रेगमार हमारा इसमें भी काम आता है दोनों करब से साफ करना होगा ये देखिए रेगमार से हमने विसाइस की करती है ये इंदर का खुड़ा निकाल देंगे पड़ा मार के अब रिम की थोड़ी सफाई करनी पड़ेगी अब रिम की थोड़ी सफाई करनी पड़ेगी पर कपड़ा भी मार देंगे अधिक और आप आप गेश लगातेंगे कि है यसमें जब लगा हुआ है और खुर्गणा पर जादा यह ऐगी उविभाती तो फुर्गरणे यहोगा हुए जिसमें इससे हवा लीक नहीं होगी अगर यह हो गया और यह नलकी के पास यहां पर ग्रिस जरूर लगा देना क्योंकि नलकी के पास से भी लीक होने लगता है जंग लगके जब खुला है तो इसमें भी ग्रिस लगा देंगे ग्रिस साफ से लगाना यह भी नहीं कि पूरी ग्रिसी भर दें इसको साफ भी करना है इसको ज़्यादा हो तुरू साफ भी कर लो साइट से यह दो को साफ भी कर दिया अब इसको रख देते हैं अज़िआ कि टैर के किनाजरों में ओइलिंग कर देते हैं यह देखिए इसमें जंग ज़्यादा लगा हुआ है तोड़ा ओइलिंग सई से करना पड़ेगा लेकिन हिसाब से करना है और और नहीं करना होता यह ध्यान देना अगर टूपवाले में करके चढ़ाओगे तो चूप कर जाएगी अब इसको चला देते हैं अ भाल बते हैं अग्वार वह बते हैं कर द जाएगी अपड़ कर दो, जब होँआ, आएगी जाएगी जाएगी गदोन आएगी जाता है यह हमाब भर्दी है इसकी किनारियां देखो चेक कर दे रहे हैं यह उक्ते हो गए ही पूर वाल भी चेक कर लो इसके बाद में इधर से भी चेक कर लो यह दोनों तरब की किनारियां भी चेक हो गई और अब यह जाने पैंचर बनाया था यह देखिए यह पैंचर बनाया है यह भी होके हो गया अब चलो प्रिट कर देते हैं इसको इसकी ब्रेक की तारे बगएर जाम थी तो हमने यह चार नट खोल करके बाहर निकाल दिया ट्रम से कि कई दफे तारे अगर आप डूच करते हो जंग लगा रहता है तो तारे टूट जाती है कोई नराज ना हो तो इसलिए हमें प्रिट करना होता है अब यह अधर से इसको फिट कर देंगे यह मिंटर की तार निकल गई है इसको मंदर कर देंगे तो इसको बात पर में करेंगे अब इसको दूट कर देता है अब करें अब करेंगे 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 अब इसकी तार को अंदर कर देंगे कि अधर करेंगे अधर पाना लगा देंगे इसको अधर पैर से टेक लेंगे इसको अधर पैर पैर शेच लेंगे इसको पहिया टाइट करने के बाद ये पहिया फिरी घूमना चाहिए पहिया फिरी घूम रहा है और बेक भी सॉलिट लग रही है बागी तर दिए बागी अगर आपको मेरा ये काम और ये जानकारी सही लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सिस्क्राइब करना जाहे हूं आज हमने जिसकी गाड़ी में पैंचर बनाया है उसी से साहता लिए वीडियो बनाने में बागी वीडियो में कोई गल्ती हो जाए तो माफ करना जय ही नहीं